प्लेन की Emergency Landing होना हमेशा ही डर का विषय रहता है और जब बात एयरफोर्स के प्लेन की हो तो टेंशन बढ़ना तो वाजिब ही है। हाल ही में ऐसा ही हुआ eastern peripheral expressway KGP Kundli Ghaziabad Palwal, जहां पर एयरफोर्स के प्लेन की Emergency Landing कराई गई। यह हेलीकॉप्टर हिंडन एयरबेस से उड़ा था और इसमें पायलट सहित वायुसेना के चार जवान सवार थे। सभी जवान सुरक्षित हैं। हेलीकॉप्टर की Emergency Landing की सूचना मिलते ही राई व कुंडली थाना पुलिस मौके पर पहुंच गई और केजीपी का एक लेन बंद कर वाहनों को डाइवर्ट कराया गया। कुछ देर में वायुसेना के दूसरे हेलीकॉप्टर से अधिकारी व इंजीनियर वहां पहुंचे और करीब एक घंटे बाद हेलीकॉप्टर की तकनीकी खामी दूर कर उसे वापस हिंडन भेजा। बताया जा रहा है कि सेना के हेलीकॉप्टर की Emergency Landing होने से टोल कर्मचारियों में हड़कंप मच गया। वहां पर तैनात कर्मचारियों ने तत्काल पुलिस प्रशासन को इसकी जानकारी दी। एक्सप्रेसवे पर जिस विमान की Emergency Landing की गई वो दो शटर विमान है, इसलिए उसे ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे पर उतार दिया गया। हालांकि विमान में सवार सभी लोग सुरक्षित हैं और तकनीकी कमी को सुधार कर विमान को वापस भेजा गया है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.